हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। Welcome back to my channel new another vlog. आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ एट थर्टी से और मैं आ गई थी मक्का hypermarket जो नखल के अंदर मौजूद है। यहाँ पर काफ़ी अच्छा डिस्काउंट दे रहे हैं थर्टी वन ईयर्स कंप्लीट होने पर और इनके थर्टी वन ईयर्स दिसंबर में कंप्लीट हो गए, बट इन्होंने सोचा कि फुल मंथ जनवरी में हम अपने कस्टमर को काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देंगे। इनके यहाँ पर जितने भी फ्रोज़न आइटम हैं सब पे ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट ऑफ़ है। चिकन थाइज़ और chicken drum stick, chicken breast बहुत सस्ती मिल रही हैं, आप ज़रूर बाय करें यहाँ से। चिकन ब्रेस्ट टू रियाल की पर केजी है, पर ड्रम स्टिक की फुल प्लेट जिसमें सिक्सटीन पीस है ना, आपको मिल रही है वन रियाल की। और साथ ही साथ आपको थाइज़ की वन के जी की प्लेट मिल रही है, वो भी वन रियाल में। ये है असफ़ा और ज़ेन के प्रोडक्ट्स के ऊपर काफ़ी अच्छी सेल है और बाकी ब्रांड्स भी जो है ना काफ़ी कम करके लगाए हुए हैं। यहाँ पे आपको ना डक का चीज़ मिल जाएगा one riyal two hundred twenty rupees का और साथ ही साथ इसमें दो पैकेट होंगे, buy one get one free वाले। यहाँ पे मुझे आइस मैक्स करके कुछ दिखाई दिया और मुझे लगा कि शायद ये आइसक्रीम होगी, लेकिन मैंने फिर बाद में देखा कि ये स्ट्रॉबेरी वाला जूस था तो मैंने वहीं पे रख दिया। स्ट्रॉबेरी वाला जूस मुझे इतना पसंद नहीं है, फ्रेश हो तो अलग बात है। चावल के ऊपर भी सेल है, फ्रूट्स पर भी सेल है। इनके प्राइस वगैरह जो है ना आप देख सकते हैं। कुछ के मैं नहीं ले पाई क्योंकि मुझे साथ साथ में अपनी ग्रोसरी भी करनी थी और आपको पता है कि बच्चे के साथ मोबाइल चलाना और साथ में ग्रोसरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। मुझे ये बात समझ नहीं आई कि इन्होंने ब्रोकली को स्टोर करा हुआ है बर्फ़ के अंदर, जबकि बर्फ़ में ब्रोकली और गोभी रखने से बिल्कुल ख़राब हो जाती है, उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है। पता नहीं इनकी क्या ट्रिक थी। मैंने यहाँ से बड़े वाले ग्रीन चिली, हरी मिर्च लिए और मैंने यहाँ से लेमन लिए, प्याज ली और एक दो मैंने वेजीज़ ले ली। जैसे अरबी काफ़ी अच्छी थी यहाँ पे तो मैंने अरबी ले ली और बैंगन ले लिए। बैंगन भी काफ़ी सस्ते लगे हुए थे यहाँ पर। चलिए जी, ग्रॉसरी इंजॉय करें आप। और मुझे आपको ना एक बात बतानी थी कि मेरी एक प्यारी सी व्यूवर्स ने पूछा था, शायद आई थिंक शाइमा ने पूछा था कि सुबह और मॉर्निंग के जो अज़कार होते हैं आप उसमें से कुछ पढ़ती हैं। उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे स्पेशली मैसेज किया था। जी हाँ, पहले मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि सुबह और शाम के अज़कार भी होते हैं, कुछ दुआएं भी होती हैं, क्योंकि मेरी अम्मी हमेशा ना आयतें सूरतें पढ़ी पढ़ा करती थी ना, अल अलम तरह से लेकर जितनी भी सूरतें होती थी वो सब पढ़ लिया करती थी। सूरह कहफ़, सूरह मुज़म्मिल और सूरह वाक़िया, सूरह मुल्क, इस तरीके की जितनी भी बड़ी बड़ी आयतें होती हैं उन्होंने एक टाइम फ़िक्स किया हुआ था। कुछ उन्होंने मॉर्निंग में पढ़नी है, कुछ शाम में पढ़नी है। बट मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पता था कि शाम के और सुबह के कुछ अज़कार होते हैं। मतलब इस तरीके से जैसे कि अगर कुछ सुबह की तस्बीहें आपको वो ज़रूर पढ़नी चाहिए, कुछ शाम को पढ़नी चाहिए। लेकिन मुझे ना थोड़े दिन पहले ही पता चला है, एक मोहम्मद अली भाई हैं, आप देख सकते हैं, वो यूथ क्लब के नाम से उनका चैनल है। मैंने उनका चैनल देखा, मुझे उस पर पता चला। तब से मैंने जो है ना, जो उन्होंने मुझे ऐप बताई, मैंने वो ऐप डाउनलोड की। फिर उसके बाद मैंने सुबह और शाम के मॉर्निंग एंड इवनिंग अज़कार शुरू किए। जैसे सबसे ज़्यादा अफजल दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। आप चलते फिरते उठते बैठते ना अल्हम्दुलिल्लाह का ज़िक्र करें सुबह और शाम में। मतलब सुबह को भी एक डेढ़ तस्बीह पढ़ लें और शाम को भी पढ़ लें। इससे घर में भी बरकतें आती हैं और क्या बोलते हैं, आपकी जितनी भी दुआएँ होती हैं ना वो सब कबूल हो जाती हैं और आपकी ज़िंदगी में भी बरकत होती है। अल्लाह ताला आपकी हर परेशानी दूर कर देते हैं, हर मुश्किल प, प, जो है ना ख़त्म हो जाती है, रिज़्क में बरकत होती है, घर में बरकत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अफजल दुआ है। सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि इन चीज़ों में ना अल्लाह की अल्लाह की तारीफ़ है, अल्लाह के अल्लाह का ज़िक्र है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, है ना, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये पढ़ें, साथ में अस्तगफ़ार पढ़ें और साथ में दुरूद शरीफ पढ़ें। तो ये तो आपके मॉर्निंग और इवनिंग अज़कार हो गए। साथ में ना एक दो सूरतें भी हैं, मैं वो भी आपको बता दूंगी, ठीक है। अगर आपको पढ़ना होगा तो आप पढ़ लें, लेकिन मैं सिर्फ ये सुबह और शाम को पढ़ने मैंने स्टार्ट किए हैं। अगर आप भी करेंगी ना तो आपके दिल को भी बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। और प्लीज़ नमाज़ को पढ़ने की ज़रूर कोशिश किया करें। अगर आप पूरी नमाज़ नहीं पढ़ पढ़ पाती ना, आप ऐसे स्टार्ट कर लें, पहले आप फ़र्ज़ पढ़ना शुरू करें। जब आप फ़र्ज़ पढ़ेंगी ना तो फ़र्ज़ के साथ साथ ना ये अज़कार करती रहें सुबह और शाम के, और अस्तगफ़ार पढ़ती रहें। और हर नमाज़ में आप दुआ मांगें कि अल्लाह मुझे पाँच वक्त का नमाज़ी बना दे। अपने लिए ना सबसे बेस्ट दुआ यही है। अल्लाह ताला से दौलत की जगह पे ना ये चीज़ मांगो, क्योंकि जब आपका अल्लाह हो जाएगा ना तो ये दुनिया ही आपकी हो जाएगी। ये बात हकीकत है और आजमाई हुई है मैंने खुद। जब तुम अल्लाह को अल्लाह से मांगोगे ना तो वो ये दुनिया को ही तुम्हारे कदमों में रख देगा। तुम्हें इतनी इज़्ज़त अता कर देंगे कि तुम्हें कभी किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना अपने शौहर के, ना अपने बहन भाइयों के, ना किसी के। और आप ज़रूर कोशिश करें कि आप ख़ुद को इंडिपेंडेंट बनाएं। आप ख़ुद को इंडिपेंडेंट कैसे बना सकती हैं? आप यूट्यूब पे कोई ऐसा चैनल यूज़ बना लें जिसमें आप अपना फेस ना दिखाएं, लेकिन आप कुकिंग का चैनल बना सकते हैं, आप शॉपिंग का चैनल बना सकते हैं, आप व्लॉगिंग कर सकते हैं मेरी तरह। इस तरीके का कोई चैनल ओपन कर लें। वन ईयर तक तो आपको कोशिश करनी है, उसके बाद अगर आपको कामयाबी नहीं मिलती तो आप समझ लें कि अल्लाह की मर्ज़ी नहीं है, और हो सकता है कि आपको वन ईयर के अंदर अंदर इतनी कामयाबी मिल जाए कि आपका दिल खुश हो जाए। और उसके बाद मैं आपको ये बताना भूल गई थी, मक्का hypermarket में डिस्काउंट के साथ साथ थर्टी वन ईयर्स कंप्लीट होने पर इन्होंने काफ़ी अच्छा ऑफ़र निकाला है। थर्टी वन विनर्स को मिलेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रियाल। ये एक कूपन देते हैं एवरी फाइव रियाल की शॉपिंग करने के बाद। उसके बाद आपको अपना नाम, अकाउंट नंबर और सॉरी अकाउंट नंबर कह दिया, एड्रेस, मोबाइल नंबर और अपना नाम फिल करके उसे बॉक्स में डालना होता है।
बस मैं घर आ गई थी और घर आने के बाद मुझे अपनी ग्रोसरी जो है ना वो सेट करनी थी तो मैं यहाँ पे अपनी ग्रोसरी सेट कर लूँगी। सारी ग्रोसरी जो है ना, कुछ जो फ्रिज का सामान है मैं फ्रिज में रख दूँगी, कुछ फ्रीज़र में रख दूँगी। बस ऐसे ही करते करते जो घर के काम है ना वो बहुत ईजी हो जाते हैं। <coughs> यहाँ मैंने चिकन वगैरह, गोश्त वगैरह फ्रीज़ कर दिया है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा लिफाफे थे जो बिल्कुल सही थे वो मैंने फ़ोल्ड करके इस तरीके से रख लिए हैं ताकि हम इनमें कूड़ा वगैरह फेंक सकें या फिर ये घर में किसी न किसी काम आ ही जाते हैं। और जो एक्स्ट्रा थे, जो सब्ज़ी वगैरह के ऊपर से उतरे थे, जो मतलब हमारे काम में नहीं आ सकते, वो सब मैं डिस्ट्रॉय कर दूँगी, कूड़े के अंदर फेंक दूँगी क्योंकि उनको रख के कोई फ़ायदा नहीं है। बस अब मैं ये अपनी जो सब्ज़ी है वो फ्रिज के अंदर सेट कर दूँगी। तो मैं फ्रिज में ना ज़्यादातर सब्ज़ी वगैरह कुछ भी बना कर नहीं रखती हूँ, हम बिल्कुल फ्रेश बनाते हैं। जैसे दोपहर में बनाया, रात में खाया और फिर अगले दिन दोपहर में मैं दोबारा सब्ज़ी बनाती हूँ। और अगर मैं नाइट में बनाती हूँ तो वो नेक्स्ट डे दोपहर में अगर हो गई तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं दोबारा बना लेती हूँ इस तरीके से। तो मैंने फ्रिज में जो है ना अपना सारा सामान सेट कर दिया, दूध, दही, सब्ज़ियाँ वगैरह इस तरीके से। ये सॉस रह गई थी तो ये भी रख दी और बस इस तरीके से मैंने जो है ना अपना फ्रिज पूरा सेट कर दिया है। फ्रीज़र मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा भर चुका था, तो मैंने सोचा कि फिर कभी इंशाल्लाह दिखाऊंगी। उसके बाद हम कर रहे हैं स्टीम रोस्ट की तैयारी। आज की जो ये रेसिपी है ना, ये बहुत ज़्यादा यूनिक है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसे सिर्फ एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मैंने यहाँ पे चिकन की ली है थाइज़ और साथ में लिए हैं लेग पीस। इनको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद मैंने इसके, इस बाउल के अंदर पानी लिया। पानी के अंदर टू टेबल स्पून के आसपास मैंने यहाँ पे विनेगर यानी कि सिरका ऐड कर दिया और यहाँ पे वन टेबल स्पून मैंने सॉल्ट ऐड किया है और इसको ट्वेंटी मिनट्स के लिए रख दिया था। उसके बाद आप देख सकते हैं जितना भी इस चिकन के अंदर ब्लड था वो सब कुछ इस पानी के अंदर निकल गया है और चिकन हमारा बिल्कुल साफ़ एंड सुथरा हो गया है। अगर आप इस तरीके से रखेंगे ना तो आपका चिकन जूसी और सॉफ्ट भी बनेगा, साथ में आपके चिकन के अंदर तक सॉल्ट चला जाएगा और जितना भी एक्स्ट्रा अंदर तक ब्लड होगा ना वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे एक तैयारी कर रहे हैं स्टीम रोस्ट बनाने की। तो जब भी आप स्टीम रोस्ट बनाएं ना, इस तरीके से चिकन को ड्राई कर लें विनेगर वाले पानी में से निकालने के बाद और उसको डीप फ्राई कर लें। डीप फ्राई हमने इसे तब तक करना है जब तक ये लाइट गोल्डन ना हो जाए। हमने बिल्कुल फुल इसको फ्राई नहीं करना है, सिर्फ इतना करना है कि हल्का हल्का गोल्डन होने लगे। और जब ये हल्का हल्का गोल्डन होने लगे तो अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे।
इस तरीके से एक एक पीस करके हम पूरा जो चिकन है ना, उसको बाहर निकाल लेंगे और जो बचा हुआ चिकन था फिर से हम उसे कढ़ाई में ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई यूज़ की है। इसमें जो है ना चिकन वगैरह नीचे लगता नहीं है, नहीं तो एलुमिनियम वगैरह की जो कढ़ाई होती है ना, उसमें चिकन ज़्यादातर नीचे लग जाता है। फ्राई करते हुए मतलब नीचे चिपक जाता है। मैंने सारा चिकन जो है ना फ्राई करके बाहर निकाल लिया, इतने चिकन भी ठंडा हो जाएगा और हम यहाँ पे मसाला प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे मसाला टिक्का बोटी का मसाला लिया है। आप यहाँ पे तंदूरी मसाला ले लें, आप यहाँ पे टिक्का मसाला ले लें, आपकी मर्ज़ी, आप कोई भी मसाला ले सकते हैं। बस इसमें थोड़ा सा ना टेस्ट इन्हेंस करने के लिए मसाला मैंने ऐड किया है। मैंने सबसे पहले यहाँ पे टिक्का बोटी मसाला लिया, two table spoon one table spoon धनिया पाउडर, टू से थ्री टेबल स्पून मैंने यहाँ पे दही ली है, भुना हुआ ज़ीरा लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर लिया है और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिए हैं। और इन सबको ना हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे टू पिंच के आसपास फूड कलर लिया है और उसके बाद इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया। अब हम इसमें चिकन को ऐड कर देंगे और इसी साथ में ना आप इसमें थोड़ा सा लेमन डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर हाफ़ लेमन जो है ना लास्ट में ऐड कर दूँगी, आप इसमें पहले भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने पूरा चिकन जो है ना इसके ऊपर लगा लिया इस तरीके से और बस इसको हम साइड पे रेस्ट के लिए रख देंगे। और साथ में मैंने यहाँ पे ना एक जाली वाली इस तरीके से एक बर्तन ले लिया जिसके ऊपर मैंने ऑयल लगाया। ऑयल लगाने के बाद मैंने पूरा चिकन इसके अंदर सेट कर लिया। अब हम इसको स्टीम करेंगे। मेरे पास स्टीमर नहीं था तो मैंने कढ़ाई के अंदर पानी लिया, उसके ऊपर एक स्टैंड रखा और अपनी इस जाली वाली बर्तन को इसके ऊपर रख के अच्छे से कवर कर दिया। अब यहाँ पे आपको 20 से 25 मिनट लगेंगे स्टीम होने के लिए, क्योंकि ये प्रॉपर स्टीमर नहीं है ना। अगर प्रॉपर स्टीमर हो तो 15 मिनट में भी ये रेसिपी जो है ना तैयार हो सकती है। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ तंदूरी वेजीज़ की तैयारी कर रही थी। जब भी हम कहीं रेस्टोरेंट में जाते हैं, तुर्किश या फिर कोई अरबी रेस्टोरेंट में, तो आपको ना चिकन के साथ में इस तरीके से ना टमाटर, प्याज, ग्रीन वाली मोटी वाली चिलीज़ जो है ना तंदूर की हुई मिलती हैं, जो खाने के साथ बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो मैंने सारी वेजीज़ को कट कर लिया था बीच में से वन वन पीस इस तरीके से और सब पे ऑयल लगा लिया था ताकि ये जले नहीं और जो इनके पील्स वगैरह हैं बाद में हम इसको उतार के भी मज़े से इसको अच्छे से खा सकें। तो हमारी मिर्ची वगैरह, टमाटर, प्याज सब कुछ रेडी था। इस तरीके से हम एक प्लेट के अंदर इसको सजा लेंगे ताकि हम स्टीम रोस्ट को इसके ऊपर निकाल सकें। जब मैंने स्टीम रोस्ट इसके ऊपर निकाला ना तो मैंने शूट तो किया बट वो कैमरा ऑन ही नहीं हो पाया। तो लेकिन फिर जब मैंने इसको पैक कर दिया उसके बाद मैंने देखा कि ओहो कैमरा तो ऑन ही नहीं था। बाद में मैंने स्टीम रोस्ट को इसके ऊपर निकाल लिया। अब आप सोच रहे होंगे कि ब्राउन ब्राउन क्यों है। जब ये छलनी के अंदर मैंने ऑयल लगाया था जिसकी वजह से स्टीम हो के ब्राउन कलर में शेप जो है ना कहीं कहीं से ब्राउन कलर का हो गया।
उसके बाद मैंने यहाँ पे बिरयानी की तैयारी की। सबसे पहले मैंने प्याज को ब्राउन करने रख दिया, कुछ खड़े गरम मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए, सौंफ, मोटा धनिया, काली मिर्च, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता और जावित्री, जायफल जो होता है ना, उसको हल्का सा मैंने पीस के इसमें थोड़ा सा ऐड किया। उससे मसाला जो है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। फिर मैंने इसमें चिकन ऐड कर दिया और इसको काफ़ी अच्छे तरह से मिक्स कर लिया। मैंने इसको ड्रम स्टिक में बनाया था क्योंकि मैं ड्रम स्टिक्स लेकर आई थी, तो मैंने सोचा चलो बिरयानी भी हम ड्रम स्टिक की ही बना लेते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे टमाटर ऐड कर दिए। टमाटर ऐड करके फिर मैंने इसमें सॉल्ट डाल लिया। लेकिन मेरी ये प्यारी सी मेहनत जो है ना पूरी तरीके से बर्बाद हो गई, स्टीम रोस्ट की भी और बिरयानी की भी, क्योंकि फिर मेरे हस्बैंड और मेरे ब्रदर का ऑर्डर था कि आज हम जो है ना निहारी बनाएंगे। तो मुझे कहा गया कि जल्दी जल्दी जो है ना अपना काम फिनिश करो और हमें निहारी बनानी है। फिर मैंने कहा कि मैंने तो इस तरीके से खाने की प्रेपरेशन स्टार्ट भी कर दी। तो उन्होंने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, हम निहारी भी बना लेते हैं और <laughs> जो ये चिकन बिरयानी वगैरह ना ये हम अपने लड़कों को भेज देंगे। और उन्होंने क्या किया ना, निहारी बनाने के चक्कर में मेरी पूरी बिरयानी उठाकर आप बस फिर निहारी उन्होंने अपने लड़कों को भेज दी थी, कारीगरों को जो हमारे यहाँ काम करते हैं। उसके बाद हमने स्टीम रोस्ट और साथ में निहारी इंजॉय की। निहारी की रेसिपी इंशाल्लाह फिर मैं नेक्स्ट से नेक्स्ट व्लॉग में डालूँगी।